आज के ब्लाउज कटिंग लेक्चर में हम princess cut blouse cutting master point के बारे में समझेंगे। हमें यहाँ पर सिर्फ प्रिंसेस शेप कैसे कटिंग करना है वही समझना है। पहले बेसिक बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट कटिंग होने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ पॉइंट समझना है। प्रिंसेस कट का मार्क करने से पहले ब्लाउज कटिंग लेक्चर 22 के अनुसार आर्मोल टक्स का प्रोसेस करना है और ब्लाउज कटिंग लेक्चर 23, 24 और 25 में समझाया है वैसे आपको जो फ्रंट पार्ट के अनुसार डीप नेक बनाना है ऐसे प्रोसेस करना ज़रूरी है। अब यहाँ समझाया है वैसे प्रिंसेस शेप का मार्क करें। एपेक्स पॉइंट से एक इंच ऊपर की तरफ सीधा मार्क करें और वहीं से आर्मोल की तरफ एक्रोस लंबाई तक सीधा मार्क करें। यहाँ से एक्रोस लंबाई तक सीधा मार्क करना है। अब नीचे एक इंच की तरफ ये कॉर्नर बना है वहाँ गोलाई शेप का मार्क करें। इस तरह यहाँ बेसिक प्रिंसेस शेप का मार्क हो जाता है। कुछ स्टूडेंट्स को उलझने रहती है कि बॉडी माप अपर और मेन चेस्ट में ज़्यादा अंतर हो तो कैसे कटिंग करें। जैसे अपर चेस्ट और मेन चेस्ट में दो इंच का डिफरेंस हो, तीन इंच का, चार इंच का डिफरेंस हो, साढ़े चार पाँच इंच का डिफरेंस हो तो कैसे कटिंग करना है। और कुछ कस्टमर को मेन चेस्ट से ऊपर आर्मोल की तरफ से चिपका हुआ फिटिंग चाहिए तो कैसे कटिंग करें। तो इसके लिए यहाँ कुछ मास्टर पॉइंट समझा रहे वैसे मार्क करें, लेकिन ध्यान रहे कि बेसिक प्रिंसेस शेप का मार्क होने के बाद ही यह पॉइंट के अनुसार मार्क करना है। बॉडी माप अपर और मेन चेस्ट में कितना अंतर का माप आया है उसका आठ भाग करें। जैसे हमारा यहाँ बॉडी माप अपर चेस्ट पैंतीस है और बॉडी माप मेन चेस्ट साढ़े छत्तीस है, तो यह दोनों नाप में डेढ़ इंच का अंतर है। जितना अंतर है उसका आठ भाग करना है, तो आठ भाग करने पर आएगा जीरो पॉइंट वन एट, यानी यहाँ पर हम जीरो पॉइंट टू फाइव इंच का चौड़ाई का टक्स बना सकते हैं। अब यह माप का मार्क कैसे करना है ये समझते हैं। अपर चेस्ट की लाइन पर सर्कल की तरफ, ये सर्कल की तरफ जहाँ प्रिंसेस शेप की सीधी लाइन है, ये प्रिंसेस शेप की सीधी लाइन है, वहाँ जीरो पॉइंट पच्चीस का आधा आधा करके मार्क करें। अब एक्रोस लाइन की तरफ का सिलाई मार्क से सर्कल की तरफ, यहाँ से सर्कल की तरफ और सर्कल से नीचे की तरफ एक इंच का मार्क के साथ मिलाते हुए टक्स का शेप का मार्क करें। इस तरह ड्राफ्टिंग में बताया है वैसे टक्स का शेप बनता है। यह स्पेशल टक्स होता है। हम जो बेसिक प्रिंसेस कटिंग करते हैं तो डायरेक्टली यहाँ पर सिंगल टक्स के बाद यहाँ से डायरेक्ट कटिंग कर लेते हैं। उसके बाद भी यहाँ पर कुछ झोल आता है तो उसको दूर करने के लिए ये स्पेशल टक्स के बारे में समझाया है। अब नेक्स्ट पॉइंट समझते हैं। आर्मोल की तरफ यह स्पेशल टक्स बनाते हैं तब अपर चेस्ट का माप ज़रूरत से ज़्यादा टाइट ना हो जाए, यह ध्यान में रखते हुए मार्क करना है। ब्रैकेट में लिखा है बेसिक फ्रंट पार्ट में आर्मोल टक्स बनाने के बाद अपर चेस्ट की लाइन पहले वाला मार्क से थोड़ी नीचे बनती है, जिसके कारण अपर चेस्ट का माप थोड़ा लूज बनता है और एपेक्स पॉइंट से गले की तरफ का टक्स लगाते हैं तब वापस अपर चेस्ट का माप थोड़ा टाइट होता है।
तो अब यह स्पेशल टक्स बनाएंगे तो अपर चेस्ट का माप थोड़ा टाइट हो जाता है, इसलिए यहाँ समझाया हुआ है कि स्पेशल टक्स बनाने पर अपर चेस्ट का माप ज़रूरत से ज़्यादा टाइट ना हो जाए, क्योंकि बॉडी माप अपर चेस्ट से एक इंच तक ही हम टाइट बना सकते हैं। जैसे यहाँ का बॉडी माप 35 इंच है तो 35 से एक इंच टाइट यानी 34 इंच तक हम अपर चेस्ट का माप बना सकते हैं। उसमें आर्मोल टक्स का माप टाइट हो जाएगा, स्पेशल डाट का या फिर गले से एपेक्स पॉइंट तरफ का टक्स लगाएंगे तो ये सब माप उसमें इंक्लूड होकर एक इंच तक टाइट बना सकते हैं। फिर उससे ज़्यादा टाइट नहीं बना पाएंगे, नहीं तो यहाँ पर खिंचाव आएगा। ब्लाउज में हुकाई की तरफ अच्छे फिटिंग के लिए 0.25 से 0.75 इंच तक की चौड़ाई का टक्स बनाना होता है। यहाँ पर हुकाई की तरफ से जो हम सेंटर में टक्स लगाते हैं उसकी बात कर रहे हैं। अब एपेक्स पॉइंट से यह टक्स का अंतर कितना होना चाहिए इसके बारे में समझते हैं। तो पहले एपेक्स पॉइंट की लाइन पर सीधा मार्क करें, यह मेन चेस्ट की लाइन बनती है। ज़्यादातर ब्लाउज में एपेक्स पॉइंट से एक इंच की दूरी पर यह टक्स बनाते हैं, परंतु अलग-अलग बॉडी माप के अनुसार इसका अंतर कम ज़्यादा होना चाहिए, इसलिए यहाँ मेथड समझा रहे हैं। बॉडी माप मेन चेस्ट का 20 भाग करके जो जवाब आएगा उसमें से 0.50 इंच माइनस करके जो जवाब आएगा उतना अंतर का माप एपेक्स पॉइंट से फोल्ड पार्ट की तरफ मार्क करें। एपेक्स पॉइंट से यहाँ पर अंतर का मार्क करना है। बॉडी माप मेन चेस्ट साढ़े छत्तीस है तो साढ़े छत्तीस का बीस भाग करने पर 1.82 जवाब आएगा। उसमें से आधा इंच माइनस करने पर 1.32 यानी सवा इंच और एक पॉइंट, यहाँ से सवा इंच और एक पॉइंट यह टक्स का अंतर बनता है। अब यह टक्स पॉइंट से सर्कल की तरफ 0.50 इंच चौड़ाई का आधा आधा मार्क करके टक्स का शेप का मार्क करें। यह सर्कल है वहाँ पर हमें आधा इंच का टक्स का मार्क करना है, यहाँ पर नहीं, यहाँ पर आते आते ये आधा इंच और एक पॉइंट हो जाएगा। अब नेक्स्ट पॉइंट समझते हैं। ब्लाउज में साइड पार्ट की तरफ अच्छे फिटिंग के लिए क्रॉस टक्स यानी फ्रेंच डाट बनाना जरूरी है। यह टक्स डाट मैनिपुलेशन पद्धति से बनता है। अब एपेक्स पॉइंट से यह टक्स का अंतर कितना होना चाहिए इसके बारे में समझते हैं। यहाँ पर हम ये क्रॉस डाट की बात कर रहे हैं। अगर आप ये क्रॉस डाट लगाएंगे तो ब्लाउज में साइड पार्ट की तरफ से अच्छा फिटिंग आता है। इसके लिए बॉडी माप मेन चेस्ट का 20 भाग करके जो जवाब आएगा उतना अंतर का माप एपेक्स पॉइंट से साइड पार्ट की मेन चेस्ट की लाइन पर करें। बॉडी माप मेन चेस्ट साढ़े छत्तीस है, उसका बीस भाग करने पर 1.82 आंसर आएगा, यानी 1.75 एंड 1 पॉइंट यह टक्स का अंतर बनता है। एपेक्स पॉइंट से ये कितनी दूरी होनी चाहिए उसके लिए यह मेथड समझाया है, क्योंकि अलग-अलग बॉडी माप के अनुसार अलग-अलग डिस्टेंस होना ज़रूरी है, इसलिए हमने यहाँ पर हर डाट के लिए मेथड के अनुसार समझाया हुआ है। अब क्रॉस टक्स की चौड़ाई के बारे में समझते हैं। ज़्यादातर ब्लाउज में क्रॉस टक्स की चौड़ाई एक इंच की बनाई जाती है, परंतु अलग-अलग बॉडी माप अनुसार टक्स की चौड़ाई कम ज़्यादा करनी पड़ सकती है। तो यह उलझन दूर करने के लिए यहाँ मेथड समझा रहे हैं।
वैसे मार्क करें। यहाँ पर ये टक्स की चौड़ाई के बारे में समझ रहे हैं। हर बॉडी में एक इंच का टक्स लेंगे तो भी आपको कन्फ्यूजन रहेगा, क्योंकि कभी ज़्यादा साइज का बॉडी रहेगा तब हमें ये डाट को बढ़ाना होता है, लेकिन कितना बढ़ाना है वो उलझने रहेगी। तो ये उलझन दूर करने के लिए यहाँ पर हम मेथड समझा रहे हैं। बॉडी माप मेन चेस्ट और कमर राउंड में जितना अंतर का माप आया है उसका पाँच भाग करें। बॉडी माप मेन चेस्ट साढ़े छत्तीस और बॉडी माप कमर राउंड इकतीस है। यह दोनों माप में साढ़े पाँच इंच का अंतर है, तो साढ़े पाँच का पाँच भाग करना है, उसका जो आंसर आएगा वन पॉइंट टेन यानी एक और एक पॉइंट टक्स चौड़ाई का माप बनता है। अब यह टक्स को डाट मैनिपुलेशन पद्धति से बनाना होता है, इसके बारे में प्रैक्टिकल समझेंगे। डाट मैनिपुलेशन यानी यहाँ से हमें सीधा कट कर देना है एपेक्स पॉइंट तक, और यहाँ पर हमें जितनी चौड़ाई चाहिए है उसके अनुसार इसको खिसकाना है और इस तरह से यहाँ पर क्रॉस डाट बन जाएगा। इसके लिए हम प्रैक्टिकल समझेंगे। अगर आप सिंपल प्रिंसेस शेप के साथ बेल्ट वाला ब्लाउज बनाना चाहते हैं तो नीचे की तरफ अंडरबस्ट राउंड का सर्कल कटिंग ना हो वैसे शेप बनाकर कटिंग करें। बेल्ट पार्ट के लिए स्पेशल ड्राफ्टिंग पेज बनाया है, उसमें समझो। तो जैसे ये ड्राफ्टिंग के साथ समझते हैं कि ये जो अंडरबस्ट राउंड का सर्कल है वो नीचे की तरफ से कटिंग नहीं होना चाहिए, या ऊपर की तरफ से थोड़ा कटिंग हो तो चल सकता है। इस तरह से आप बेल्ट पार्ट बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि यहाँ से ढाई इंच और तीन इंच हो वैसे ही शेप देना हो, क्योंकि बस्ट पार्ट का जो एरिया है वो इतना ही होता है। उसके बाद यहाँ पर स्ट्रेट पार्ट होता है, तब आप यहाँ पर बेल्ट पार्ट के लिए कोई भी शेप से बना सकते हैं। अब लिखा है ऊपर के हर पॉइंट प्रैक्टिकल समझना ज़रूरी है। हम सबसे पहले कॉलर नेक ब्लाउज से समझेंगे। जो हमने शुरुआत में पहले बैक पार्ट कटिंग किया था और उसके ऊपर से फ्रंट पार्ट कटिंग किया था, तो ये सबसे पहले कॉलर नेक ब्लाउज कटिंग होता है। यहाँ पर हम जो भी पॉइंट समझाएंगे ये फाइनल पॉइंट की तरह है, यानी इसके बाद हम एक्सप्लेन लेक्चर बनाएंगे। जैसे लेक्चर नंबर 22 में समझाया है वैसे हमें आर्मोल टक्स की आवश्यकता रहेगी। वैसे डीप नेक आएगा तब पहले हमें गले का प्रोसेस करना होगा और उसके बाद आर्मोल टक्स का प्रोसेस करना होगा और उसके बाद जो शेप चाहिए उसके अनुसार प्रोसेस करना है। कॉलर नेक में तो गला छोटा होता है, जैसे कि आपको जो भी कॉलर नेक के हिसाब से बनाना हो, जैसे हाफ कॉलर है, फिर ये फ्लैट राउंड कॉलर है, तो उसमें भी यहाँ पर गले की ब्रॉडनेस और यहाँ पर गले का जो लेंथ है वो भी कितना कटिंग करना है वो सब कुछ समझाया है। यहाँ पर शोल्डर फोल्डिंग तो होता नहीं है, इसलिए यहाँ पर डीप नेक के अनुसार यहाँ पर प्रोसेस नहीं करना होता है। तो ये हाफ कॉलर के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर गले का मार्किंग करेंगे। इसमें नेक ब्रॉडनेस अपर चेस्ट का बारह भाग करके बनाना होता है, जो यहाँ पर ऑलरेडी मार्क है, और जितना ब्रॉडनेस है तो उसमें प्लस एक करके वहीं से हमें एक मार्क करना है। जैसे 2.91 है तो उसमें प्लस वन करेंगे तो 3.91 यानी 3.75 एंड 1 पॉइंट। और उसके बाद यहाँ पर जैसे शेप दिया है।
वैसे मार्क करें और जितना गला डीप चाहिए वैसे मार्क कर दीजिए। अब हमें यहाँ पर आर्मोल टक्स का प्रोसेस करना है, जो लेक्चर नंबर 22 में समझाया है ठीक वैसे ही प्रोसेस करना है। ये गले और आर्मोल टक्स का प्रोसेस होने के बाद हमें यहाँ पर प्रिंसेस शेप बनाना है। तो जैसे यहाँ पर समझाया है ठीक वैसे ये एपेक्स गैप की लाइन पर एक इंच अंतर पर मार्क करें। अब यहाँ से एक्रोस लाइन से यहाँ तक एक सीधा मार्क करना है। अब जैसे उसके बाद समझाया गया कि ये स्पेशल डाट का विड्थ कैसे होता है, उसके अनुसार ये सर्कल की तरफ हमें मार्क करना है। टोटल 0.25 इंच यहाँ पर नाप आ रहा है, तो दोनों तरफ आधा आधा करके मार्क करना है। यहाँ पर ये आर्मोल के ये सिलाई से शुरू करते हुए ये सर्कल की तरफ ये मार्क करना है और सर्कल से यहाँ एक इंच तरफ ये मार्क करें। ये जो बीच वाला टक्स है वो कटिंग करते वक्त ये वहाँ से रिमूव हो जाएगा। अब हमें प्रिंसेस शेप कटिंग करना है, लेकिन यहाँ पर कॉर्नर आ रहा है, जैसे यहाँ पर समझाया है, तो ये कॉर्नर को दूर करने के लिए यहाँ से हमें थोड़ा गोलाई शेप का मार्क करना होता है। तो इसके लिए यहाँ से ये गोलाई शेप का मार्क करें। इस तरह जो प्रिंसेस शेप कटिंग होगा ये फाइनल कटिंग हो जाएगा। अब हमें इसको कपड़े में कटिंग कर लेना है। अगर आप आगे की तरफ हुकाई रखना चाहते हैं तो इस तरह से ओपन पार्ट अपनी तरफ रखकर यहाँ पर मार्क करना है। हुकाई के लिए 0.25 इंच का अलग से मार्जिन रखना है। अब यहाँ हुकाई की तरफ हमें टक्स लगाना है, तो यहाँ सर्कल की तरफ इसे मार्क कर दीजिए। अब यहाँ एपेक्स पॉइंट से जो गैप आया है 1.32, सवा इंच और एक पॉइंट, वहाँ से यहाँ मार्क करना है। अब हम प्रिंसेस पार्ट कटिंग करेंगे।
इस तरह यहाँ पर एक सिंपल प्रिंसेस कटिंग हो जाता है। अब हमें इसी में क्रॉस डाट लगाना है तो क्या प्रोसेस करना है वो समझते हैं। ये पार्ट कटिंग हो गया, उसी को ही जहाँ पर ये मेन चेस्ट का लाइन है एपेक्स पॉइंट की तरफ यहाँ पर कटिंग कर देना है। जैसे यहाँ पर समझाया कि मेन चेस्ट और कमर में जितना अंतर का नाप आया हो उसका पांच भाग करके जो आंसर आएगा उसी का हमें यहाँ पर चौड़ाई का नाप रखना है। इसमें वन एंड वन पॉइंट नाप आया है तो यहाँ पर इस तरह से आपको स्प्रेड करना है। ये क्रॉस टक्स बनता है, इसको डाट मैनिपुलेशन पद्धति बोलते हैं। यहाँ पर वन एंड वन पॉइंट मिला दीजिए। अब ये साइड पार्ट है वहाँ पर ये टिक मार्क करें। ये सीधा लाइन है। अब यहाँ पर इसका बीच में एक सीधा लाइन का मार्क करें। अब जैसे यहाँ पर समझाया है आपको एक इंच का अंतर पे मार्क करना है या फिर मेथड के अनुसार मार्क करना है, दोनों कर सकते हैं। यहाँ पर मेथड के अनुसार मार्क करेंगे, मेन चेस्ट का डिवाइड ट्वेंटी करके जो आंसर आएगा वही मार्क करना है। इसका जो अंतर आएगा वन पॉइंट एटी टू, तो यहाँ से one point seven point one point पर ये मार्क करें। अब ये जो साइड पार्ट का सिलाई का नाप है वहाँ से ये टक्स इस तरह से आपको करना है। इस तरह से यहाँ पर ये क्रॉस टक्स बन जाएगा। जैसे ड्रॉ किया हो वैसे ही सिलाई लगनी चाहिए, तभी यहाँ पर एक जैसा फिटिंग आएगा। तो इस तरह यहाँ पर दो प्रकार के ये प्रिंसेस, एक विथ टक्स वाला और एक विदाउट टक्स वाला, और ये उसका फ्रंट पार्ट। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम deep neck princess cut blouse cutting master point के बारे में समझेंगे। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में। आज का ये आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।